तो Django की इस video की सीरीज में ये मेरा दूसरा video है और यहाँ हम लोग सीखेंगे Django एनवायरनमेंट को सेट करना। तो अब Django में एनवायरनमेंट कैसे सेट करते हैं, तो सबसे पहले आपके पास, मैं बिल्कुल स्क्रैच से स्टार्ट करता हूँ। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, Python को इंस्टॉल करना है Python की ऑफिशियल साइट से। अगर आपके पास कंप्यूटर में पहले से Python है तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर आपके पास मल्टीपल Python के वर्जन्स हैं तो आप चाहें तो उनको हटा सकते हैं और बिल्कुल एक फ्रेश स्टार्ट दीजिए अपने लैपटॉप को और एक बिल्कुल Python का जो नया लेटेस्ट वर्जन है उसको आप डाउनलोड कीजिए। उसके बाद Django को इंस्टॉल करने के लिए आपको यहाँ पर टर्मिनल पर आपको आ जाना है और आपको लिखना है pip install Django, D J A N G O। जैसे ही आप इस पर एंटर करेंगे, इंटरनेट आपके कंप्यूटर पर होना चाहिए और जैसे ही आप इसको चलाएंगे इस कमांड को, आपका Python, इसका जो Django है वो इंस्टॉल हो जाएगा। इससे लेटेस्ट वर्जन जो Django है वो आपके system में इंस्टॉल हो जाएगा। अब एक बार जब ये इंस्टॉल हो गया उसके बाद आपको क्या करना है, तो Django का जो है वो प्रोजेक्ट आपको यहाँ बनाना है एक नया। तो नया प्रोजेक्ट बनाने के लिए आप क्या करते हैं, तो जब Python और Django में सक्सेसफुली इंस्टॉल हो जाता है तो आपने पहले Django project को क्रिएट करने के लिए टर्मिनल पे ये कमांड प्रॉम्प्ट पे आपको ये कमांड लिखना है Django डैश एडमिन, उसके बाद स्पेस देना है, यहाँ लिखना है स्टार्ट प्रोजेक्ट, उसके बाद आपके आ जाएगा प्रोजेक्ट का नाम। तो जो भी आप प्रोजेक्ट का नाम देना चाहें वो आप यहाँ से दे सकते हैं। जैसे ही आप इसको एंटर करेंगे तो आपके एक जिस डायरेक्टरी में आप काम कर रहे हैं वहां पर आपने जो प्रोजेक्ट का नाम दिया उससे एक डायरेक्टरी बन जाएगी, यानी एक फोल्डर बन जाएगा जिसमें कुछ इंपॉर्टेंट फाइल्स आपको मिलेंगी। अब सबसे पहले हम इन फाइल्स के बारे में देख लेते हैं कि ये फाइल्स हैं क्या। तो पहली फाइल्स हम देखते हैं, ये है हमारी manage.py। तो ये क्या फाइल है, इसके अंदर अगर आप ओपन करेंगे तो आपको कुछ Python का कोड, सभी के अंदर ये Python की फाइल्स हैं तो उसके अंदर कोई कोड मिलेगा, लेकिन पहले manage.py के बारे में बात कर लेते हैं। तो manage.py जो है फाइल हमारी, ये एक यूटिलिटी फाइल है जो कि प्रोजेक्ट मैनेज करने में मदद करती है। उसके बाद आपका जो फोल्डर है, जो डायरेक्टरी जिस नाम से आपने प्रोजेक्ट बनाया था, तो ये डायरेक्टरी प्रोजेक्ट सेटिंग और कॉन्फ़िगरेशन को स्टोर करती है। अब हम देखते हैं Django project का डायरेक्टरी स्ट्रक्चर समझते हैं। तो आपने जो प्रोजेक्ट बनाया था उसके फोल्डर में आपको कुछ स्पेसिफिक फाइल्स और फोल्डर मिलेंगे, जैसे कि init, ये underscore init underscore dot P Y, यानी कि इस फाइल का जो, ये वाली फाइल जो है हमारी, इस फाइल का यूज हम Django ऐप को पैकेज से, पैकेज के फॉर्म में ट्रीट करने के लिए हम लोग करते हैं। ठीक है, अगला जो हमको मिलती है फाइल वो है हमारी सेटिंग डॉट पी वाई। इसमें, इस फाइल में हमारी ये प्रोजेक्ट की सभी कॉन्फ़िगरेशन को स्टोर करता है, जैसे database setting, install application, middleware, ये सभी चीजें आपको मिलेंगी सेटिंग डॉट पी वाई फाइल में। अगली जो हमारी Python की फाइल इसके अंदर है वो है U R L, U R L S, यानी U R Ls dot P Y. इस फाइल के अंदर पूरे जो यू आर एल्स होते हैं उनको मैप करना है आपको व्यूज के साथ में, जैसे कि हम लोगों ने एम वी टी मॉडल पढ़ा था पिछले video में, तो यहाँ आपको उन सभी को लिखना पड़ेगा, मैप करना पड़ेगा उन यू आर एल्स को।
लास्ट आपकी जो फ़ाइल है वो हमारी है W S G I dot P Y. ये फ़ाइल आपको Django एप्लीकेशन को W S G I G I compatible यानी वेब सर्वर के साथ डिप्लॉय करने के लिए होती है, ये कंपेटेबल बनाती है। ठीक है, अब आपको अब क्या करना है, तो सबसे पहले हम एक काम करते हैं। सबसे पहले अभी हम कुछ भी नहीं बना रहे हैं और एक डेवलपमेंट सर्वर रन करके हम लोग देखते हैं। तो डेवलपमेंट सर्वर आपको रन करना है, लोकल डेवलपमेंट सर्वर रन करना है, तो इसके लिए आपको प्रोजेक्ट डायरेक्टरी में जाएँ और हम लोग कमांड नीचे जो है यहाँ पर टर्मिनल पर वो कमांड लिखेंगे। कमांड है हमारी Python, उसके बाद हम लोग देंगे मैनेज डॉट पी वाई। अभी जो हम लोगों ने देखी थी मैनेज डॉट पी वाई फ़ाइल है, उसके थ्रू हम लोग यहाँ पर एक कमांड देंगे, उसका नाम है रन सर्वर। तो जैसे ही आप इस कमांड को देंगे तो यहाँ नीचे आप देखेंगे एक यूआरएल आपको मिल जाएगा। ये यूआरएल जो आपको मिलेगा, इसको अगर आप जैसे ही ब्राउजर में डालेंगे तो आपको एक पेज दिखाई देगा, वेलकम पेज दिखाई देगा, जो बताता है कि आपका सेटअप सक्सेसफुल हो चुका है। तो ये सब आपने कर लिया है, इसका मतलब अब आपका Django जो है वो सेटअप हो चुका है, यानी Django एनवायरनमेंट आपका सेट हो चुका है। अब आप अगला जो video है, अगले video में हम लोग देखेंगे Django में ऐप और रूट्स बनाना और आप अपना पहला वेब पेज कैसे create कर सकते हैं। अभी तक तो हम लोगों ने Django का एनवायरनमेंट सेट कर दिया, अब हम एक वेलकम पेज बनाएँगे, एक एचटीएमएल का पेज बनाएँगे, इसके अंदर डालेंगे, उनके यूआरएल हम लोग सेट करेंगे और रूट सेट करेंगे और फिर उसको हम लोग सर्वर पर रन करके देखेंगे। चलिए ठीक है, तो मिलते हैं अगले video में।